तो मैकेनिक दोस्तों देख पा रहे हैं दोनों कार्बोरेटर को हम ओपन करके ले चुके हैं। बटरफ्लाई वर्सेस नॉर्मल कार्बोरेटर का कंपैरिजन करेंगे, प्लस हमारी गाड़ी में इस तरह से इरिटेटिंग प्रॉब्लम क्यों आती है और कार्बोरेटर हमारा जो वर्क कैसे करता है, कुछ साथ साथ दोनों का कंपैरिजन भी हो जाएगा। और ये हमारा बटरफ्लाई है और ये हमारा नॉर्मल कार्बोरेटर है। तो सबसे पहले इसके यूज के बारे में बात करते हैं। तो हमारी जो हंड्रेड सीसी के नीचे की गाड़ियाँ होती है उसमें ये वाला कार्बोरेटर नॉर्मल कार्बोरेटर ऐड होता है, आप देख लें इसे अच्छी तरह से। और जो हमारी हंड्रेड सीसी से ऊपर गाड़ी होती है उसमें हमारा ये कार्बोरेटर यूज होता है, जैसे पल्सर हो गया, अपाचे हो गया, थ्री फिफ्टी क्लासिक हो गया, या फिर रॉयल इनफील्ड की जितनी भी बाइकें होती है उसमें ये कार्बोरेटर यूज होता है। अब चलिए बात करते हैं इसके वर्किंग प्रोसेस के बारे में, कैसे ये हमारा कार्बोरेटर वर्क होता है। और सबसे पहले वर्किंग प्रोसेस के बारे में बात करने से पहले आपको हम बताते चलें कि ये सारे जो हॉल होते हैं वो किसके लिए होते हैं और कौन-कौन से हॉल क्या-क्या काम करता है, और बाय the way कोई सी भी हॉल ब्लॉक पड़ जाए तो किस तरह से कौन सी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, सारी चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, तो बिना इरिटेट हुए कंप्लीट वीडियो देखें ताकि आप लोग को समझने में आसानी हो। तो सबसे पहले चलिए इसके ओपनिंग के बारे में बताते हैं किस तरह से आपको ओपन करना है। तो आपके पास कोई भी कार्बोरेटर क्लीनिंग के लिए या फिर कोई इशू के लिए आए तो सबसे पहले आपको नीचे से शुरू करना है, बॉटम साइड से, ना कि टॉप साइड से। ये इसका टॉप साइड है जहाँ पे हमारा बटरफ्लाई ऊपर लगा होता है और इसके अंदर स्लाइड होता है, और स्लाइड का कंडीशन किस वक्त आपको चेंज करना है उसके बारे में भी बताएंगे। तो सबसे पहले इसके नीचे वाले सिरे को खोलते हैं जहाँ पे हमारा पेट्रोल का जो केस होता है इस जगह पे, इसको फ्यूल केस को ओपन करेंगे। उससे पहले इसके पाइपलाइन को यहाँ से रिमूव कर देते हैं, जो हमारा B S four system charcoal canister का एक पाइप आता है। सबसे पहले इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, फिर किस तरह से इसे ओपन करना है उसके बारे में आपको कम्प्लीटली और क्लियरली बताते हैं, कंप्लीट इसके वर्किंग सिस्टम के बारे में। तो चलिए इस वाले पाइपलाइन को यहाँ से रिमूव करते हैं, थोड़ा टाइट हो चुका है। तो कार्बोरेटर को ओपन करने से पहले आपको स्पीड में सारे हॉल्स के बारे में बता देते हैं, कौन सा हॉल किसके लिए होता है। तो पाइपलाइन को मैंने ओपन कर लिया है, सारे चीज़ों को, कार्बोरेटर को कंप्लीट मैंने हाथ पे लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक हमारा पाइपलाइन जो दिख रहा होगा जो सबसे फ्रंट में आता है, ये हमारा फ्यूल के लिए होता है। इधर से हमारा फ्यूल जाता है इसके फ्यूल के कंटेनर में। बाकी ये जो हमारा है ओवरफ्लो सिस्टम है, बाय the way अगर इसके जो फ्यूल केस में डस्ट वगैरह आ जाए या फिर कभी कचरा या पानी वगैरह चला जाए तो इस वाले स्क्रू को यहाँ से ओपन करके इसके अंदर से सारे कचड़े को आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। और बाकी इस वाले हॉल की अगर बात किया जाए तो ये हमारा जो पाइपलाइन होता है चारकोल कैनिस्टर, यानी जब से बी एस फोर वाली गाड़ियाँ आने शुरू हुई है उसमें ये पाइपलाइन आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ आपको बी एस थ्री में आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। बाकी इसके ऊपर में यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये हमारा ईयर के लिए होता है एक पाइप जो मैंने अभी जस्ट रिमूव किया है।
बाकी यहाँ पे आपको चार हॉल देखने को मिल जाएंगे। जो सबसे पहले इस दोनों हॉल के बारे में बात करते हैं। एक जो हमारा बड़ा हॉल है ये हमारा मेन जेट के लिए जाता है, जिसके बारे में हम आगे एक्सप्लेन करेंगे कि मेन जेट क्या है। और ये हमारा जो पतला हॉल है ये हमारा स्लो जेट है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे आगे चल के कि हमारा स्लो जेट क्या है, मेन जेट क्या है और ये कैसे वर्क करता है। बाकी ये जो दोनों हॉल है ये हमारे बटरफ्लाई के जो कार्बोरेटर में कंप्रेसर बनाने के लिए दोनों ईयर का यहाँ पे पाइप दिया हुआ है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट के सारे चीज़ों को ओपन करते हैं। ओपन करने का सही और सटीक तरीका क्या है उसके बारे में बताएंगे और इससे और इससे कंपैरिजन भी करेंगे कि क्या-क्या इसके अंदर है और क्या-क्या इसके अंदर है। चलिए बिना टाइम वेस्ट के कार्बोरेटर को ओपन करते हैं। तो मैकेनिक दोस्तों, जब भी आप कार्बोरेटर को ओपन करें या क्लीनिंग के प्रोसेस को शुरू करते वक्त आपको दो स्क्रू की ज़रूरत पड़ेगी। एक स्क्रू ड्राइवर हमारा रहेगा फ्लैट हेड, एक हमारा स्क्रू ड्राइवर रहेगा स्टार जिस जो है हमारा फोर हेड स्क्रू ड्राइवर। तो चलिए इसको बिना टाइम वेस्ट किए ओपन करते हैं। ये एक स्क्रू है, एक ये इसका स्क्रू है, ताकि हमारा जो फ्यूल का केस है ये हमारा ओपन हो जाए। इसके ऊपर रबर का एक केस लगा होता है, फर्स्ट टाइम खुल रहा है, कंपनी फिटेड है। और ये T V S Apache R T R one sixty two V का कार्बोरेटर है, two V, four V, two hundred, one sixty, Apache, Pulsar, Royal Enfield, इन सभी गाड़ियों में जो डिस्कवर वगैरह सभी गाड़ियों में सेमी कार्बोरेटर होता है। तो ये कंपनी फिटेड है। चलिए इसको यहाँ से रिमूव कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो फ्यूल केस को यहाँ से रिमूव कर दिए हैं और ये देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से इसका मैन्युफैक्चरिंग किया होता है। यहाँ पे एक आपको रबर का केस मिल जाएगा जिसके ऊपर आप हरगिज़ रेजी बॉन्ड या ग्लूगोन का उपयोग ना करें, वरना फिर आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो अब इस वाले सिस्टम के बारे में बात करते हैं। तो ये हमारा जो है नीडल पिन है, जिसे फ्लूइड पिन भी हमारे आफ्टर मार्केट मैकेनिक भाई बोलते हैं। और इसका वर्किंग कैसे है और क्या काम के लिए आता है ये फ्लूइड पिन, उसके बारे में बताते हैं। तो उससे एक्सप्लेन करने के लिए हमें इस वाले स्क्रू को ओपन करना पड़ेगा और इसका वर्किंग का सही और प्रॉपर तरीका क्या है उसके बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले इस वाले केस को ओपन करते हैं। तो देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से हमारा ये स्क्रू जो है यहाँ से रिमूव हो गया। और ये जो हमारा नीडल लगा हुआ है इस जगह पे, यहाँ पे देख पा रहे हैं एक इसके अंदर आपको फ्लूइड का पिन दिखने को मिलेगा। और इसका काम है कि हमारा जब भी फ्यूल जो है इस वाले केस में हमारा फुल हो जाता है, जब इस वाले नीडल का काम होता है कि फ्यूल को ब्लॉक कर देना यानी रोक के रखना। ज़्यादा फ्यूल होता है तो क्या होता है, इस वाले लाइन से हमारा ओवरफ्लो होने लगता है, इस वाले लाइन से इधर से हमारा ओवरफ्लो होने लगता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आपको फ्लूइड पिन रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा या फिर आपको कार्बोरेटर के अंदर डस्ट वगैरह आ जाता है उसको क्लीन करना पड़ेगा। तो मेन जो हमारा काम होता है फ्लूइड पिन का, ये फ्यूल को रोकना। जब भी आपकी गाड़ी में ज़्यादा फ्यूल जाने लगेगा, जब आपकी गाड़ी ओवरफ्लो करने लगेगी, बाकी दो जेड हैं इसके अंदर, एक है हमारा मेन जेड, एक है स्लो जेड। मेन जेड जब काम करता है जब आप गाड़ी को थ्रोटल देते हैं, यानी आप गाड़ी के जिस तरह से थ्रोटल खींचिएगा, थ्रोटल रिस्पॉन्स के हिसाब से हमारा यहाँ पे आप अगर स्लाइड देखें तो इस वाले हिस्से में हमारा स्लाइड है, जैसे थ्रोटल देते हैं तो ये एयर प्रेशर की वजह से एयर का जो फ्लो होता है उसकी वजह से ये ऊपर जाएगा और उस सिचुएशन से हमारा क्या होगा कि इस वाले जो मेन जेड है इससे हमारा फ्यूल का प्रेशर बन के हेड में जाएगा। बाकी ये हमारा मेन जेड का काम हो गया। और स्लो जोड जेड जो हमारा काम करता है, जो पतला जेड इसके अंदर बना हुआ है, ये उस कंडीशन में काम करता है जब आपकी गाड़ी आइडल आरपीएम में हो, जब आप गाड़ी का थ्रोटल ना खींच रहे हो, जब इस वाले स्लो जेड से हमारा कंप्लीट काम करता है। बाकी ये हमारा आरपीएम स्क्रू है, जब भी आपका थ्रोटल गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है उस सिचुएशन में यहाँ से आप आरपीएम को एडजस्टमेंट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी इस जगह से अगर देखा जाए तो यहाँ पे इसका एक ईयर और फ्यूल का मिक्सचर स्क्रू है, इसको अगर आप ओपन करें तो इसके अंदर से आपको स्प्रिंग देखने को मिलेगा और ब्लैक एक ओरिंग देखने को मिलेगा। ये वाला जो लाइन होता है ये भी हमारा एक जेड से अटैच होता है। जब भी आप इस वाले स्क्रू को ओपन कीजिएगा तो क्या होगा कि आपका फ्यूल का मिश्रण और ईयर का मिश्रण प्रॉपर तरीके से होगा। ज़्यादा टाइट कर दीजिएगा तो सिर्फ फ्यूल जाएगा, ईयर नहीं जाएगा। और इसे आप ज़्यादा ओपन कीजिएगा तो ज़्यादा इसके अंदर ईयर जाएगा, फ्यूल नहीं जाएगा। अब इसके ये जो निचले वाले भाग होंगे, अब इसके जो मेन और इंटरेस्टिंग देखना होता है कि बटरफ्लाई में जो चेंजेस होता है इसके उपरेले भाग से होता है, तो उपरेले भाग को ओपन करते हैं, ये दो स्क्रू को ओपन करना पड़ेगा। फिर एक इसके अंदर स्प्रिंग होता है जो काफ़ी टाइट होता है, तो जब भी ओपन करें तो इसको अच्छी तरह से ओपन करें। तो आपको ओपन करके दिखाते हैं। सॉरी, काफ़ी टाइट है, कंपनी फिटेड है। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड दोनों स्क्रू को इसके कर चुके हैं रिमूव। तो स्क्रू को जैसे ही रिमूव करेंगे इस वाले केस को आपको दबा के रखना है, वरना इधर से स्प्रिंग हमारी देखिए कुछ इस प्रकार से इसका स्प्रिंग वगैरह होता है। तो चलिए इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं और इसका जो प्रॉपर तरीका है वर्किंग का उसके बारे में बताते हैं और किन किन प्रॉब्लम है हमारा जो बटरफ्लाई चेक करना पड़ता है।